कभी-कभी ऐसा होता है ना, हम कुछ खाना बनाते हैं जैसे कि रोटी चावल, और वो बच जाता है और बाद में समझ में नहीं आता है कि इसकी क्या किया जाए। तो कल मैंने ना चावल बनाई थी और चावल मेरे घर में बच गया था, तो मैंने सोचा इसी की कुछ नाश्ता बना लिया जाए और आप लोगों के साथ शेयर भी किया जाए। तो आज मैं आप लोगों के साथ bachi hui chawal की बहुत ही टेस्टी नाश्ता की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगती हैं। तो यहाँ पर हम ये छोटी कटोरी से दो कटोरी की जितना चावल लिए हैं। अब हम क्या करेंगे ना, यहाँ पर एक ग्राइंडर जार लेंगे और सारे चावल को हम इस ग्राइंडर जार में ऐड कर देंगे। साथ ही में इसमें हम ऐड कर देंगे एक कटोरी बेसन। तो जितना हमें चावल लेना है ना, उसी का आधा हमें बेसन लेना है। अब इसमें हम इसी कटोरी से एक कटोरी के जितना दही भी ऐड कर देंगे। दही डालने से ना नाश्ते में हल्की सी खटास आ जाती है और ये नाश्ता बहुत ही टेस्टी लगती है। और यहाँ पर देखिए ग्राइंडर जार जो है ना भर गया है। तो पहले हम क्या करेंगे ना, इसी तरह से पहले चला लेंगे, उसके बाद इसमें हम पानी ऐड करेंगे। तो लीजिए इसे हमने एक बार चला लिया है। अब इसमें हम एक कटोरी के जितना पानी ऐड कर देंगे और इसे हम वापस से पीस लेंगे। तो इस तरह से मैंने इसे पीस लिया है और इसे हमें एकदम फाइन नहीं पीसना है, हल्का सा इसे दरदरा सा ही रखना है। तो चलिए अब इसे एक बाउल में निकाल लेंगे। अब यहाँ पर मैं ले रही हूँ चार से पाँच हरी मिर्च और एक इंच अदरक के टुकड़े। तो अब हम क्या करेंगे, इसे हम इस तरह से दरदरा सा कूट लेंगे। आप चाहे तो इसे पीस भी सकते हैं। अब ये पीसी हुई पेस्ट को ना हम इस बैटर में ऐड कर देंगे और साथ ही में इसमें हम ऐड कर देंगे एक कटोरी सूजी। तो ये बारीक वाला सूजी है, अगर आपके पास मोटा वाला सूजी है तो आप क्या करें ना, चावल के साथ ही सूजी को भी पीस लीजिए। अब सूजी ऐड करने के बाद इसमें हम ऐड कर देंगे एक छोटा चम्मच साबुत जीरा और टेस्ट को करने इसमें हम नमक ऐड कर देंगे। अब इसमें हम एक कटोरी पानी ऐड करेंगे। तो स्टार्टिंग में भी हमने एक कटोरी पानी ऐड किया था और अभी हमने एक कटोरी पानी ऐड किया है। टोटल हमने इसमें दो कटोरी पानी ऐड कर दिया है। अब ये सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इस तरह से इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद इसे हम पाँच से दस मिनट के लिए रेस्ट देंगे, ताकि जो हमने इसमें सूजी डाला है ना वो अच्छे से फूल जाए। तो इसे हम पाँच से दस मिनट के लिए साइड रख देंगे। अब नेक्स्ट स्टेप में इस तरह से हम एक जाली वाला बर्तन लेंगे और इसमें हम इस तरह से एक पेपर रखेंगे और इसे हम ऑयल से ग्रीस कर देंगे। अगर आपके पास बटर पेपर है तो बटर पेपर भी ले सकते हैं, या फिर अगर आपके पास स्टीमर है तो आप इस नाश्ते को स्टीमर में भी बना सकते हैं, और नहीं है तो आप इस तरह से फॉलो कर सकते हैं। अब क्योंकि हम यहाँ पर ज़्यादा नाश्ता बना रहे हैं तो यहाँ पर हम इस तरह से एक दूसरा थाली लेंगे और इसे भी हम ऑयल से ग्रीस कर लेंगे। तो आप चाहे तो इस नाश्ते को थाली में भी बना सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर सारे तरीके आपको बता दिए हैं, तो जिस तरह से आपको सहूलियत हो उस तरह से आप इस नाश्ते को बना सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए बैटर भी अच्छे से फूल चुका है, ये देखिए, और इसकी जो कंसिस्टेंसी है ना आप देख सकते हैं, ये ना ही ज़्यादा पतली है और ना ही ज़्यादा गाढ़ी है। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें हम ऐड कर देंगे आधी छोटी चम्मच बेकिंग सोडा और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो बेकिंग सोडा आपको तभी डालना है जब आपको नाश्ता बनाना हो। और इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद अब ये जो हमने थाली को तैयार किया था ना स्टीम करने के लिए, इसमें हम ऐड कर देंगे। अब बाकी का जो बैटर बचा हुआ है ना हम दूसरे थाली में ऐड करेंगे। और यहाँ पर देखिए हमने पानी पहले ही गर्म होने के लिए रख दिया था।
और यहाँ पर आप देख सकते हैं पानी बहुत ही बढ़िया से गर्म हो चुका है। तो इसमें हम इस तरह से एक छोटी सी कटोरी रख देंगे और कटोरी में थोड़ा सा हम पानी डाल देंगे ताकि जो कटोरी है ना अपनी जगह से हिले ना। अब इसके ऊपर ये नाश्ते वाला बर्तन रखेंगे और इसे हम ढक के पंद्रह से बीस मिनट के लिए स्टीम देंगे। और सेम तरीके से हमने यहाँ पर दूसरे बर्तन को भी दूसरे साइड रख दिया है स्टीम देने के लिए। तो टाइमिंग थोड़ा सा ऊपर नीचे हो सकता है क्योंकि हर किसी के गैस के ऊपर या फिर बर्तन के ऊपर भी डिपेंड करता है। तो आप एक पंद्रह मिनट के बाद चेक कर सकते हैं। अगर आपको लगे कि ये थोड़ा सा हाथ में चिपक रहा है तो आप इसे पाँच मिनट के लिए और स्टीम कर लीजिएगा। और यहाँ पर देखिए इसे टोटल स्टीम करते हुए बीस मिनट हो चुका है और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये बिल्कुल ही हाथ में चिपक नहीं रहा है। तो अब इसे हम निकाल लेंगे। मैं आपको पास से दिखा रही हूँ, ये देखिए ये बिल्कुल ही हाथ में चिपकेगी नहीं। ये देखें जब आप इसे इस तरह से टच करेंगे ना तो इस तरह से ये बिल्कुल ही हाथ में चिपकती नहीं है। तो अब इसे हम निकाल लेंगे और सेम तरीके से दूसरे बर्तन को भी हम निकाल लेंगे। अब इसे हम हल्का सा ठंडा होने देंगे। जब ये हल्का सा ठंडा हो जाएगा ना तब इसके साइड से इस तरह से चाकू से छोड़ा लेंगे। उसके बाद इसे हम डिमोल्ड कर लेंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये कितना आसानी से निकल गया है। अब इसके ऊपर जो पेपर हमने लगाया था ना इसे हमें हटा देना है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं एकदम सॉफ्ट स्पंजी जालीदार नाश्ता बनके तैयार हुआ है। तो चलिए अब इसका हम पीसेस कट कर लेंगे। फ्रेंड्स आपको याद दिला दूँ, अगर आज की रेसिपी आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर से कर दीजिएगा और मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा आप मुझे कहाँ से देख रहे हैं और कौन से सिटी से देख रहे हैं और मेरी रेसिपी आपको कितनी पसंद आ रही है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये कितनी सॉफ्ट और स्पंजी बनी है। तो इसी तरह से हम ये थाली वाला भी कट कर लेंगे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये भी कितनी आसानी से निकल गई है। अब आप चाहे तो इस नाश्ते को ऐसे भी खा सकते हैं चटनी के साथ, ये बहुत ही टेस्टी लगती हैं। लेकिन इसकी टेस्ट और बढ़ाने के लिए इसमें हम एक छोटा सा तड़का लगाएंगे। तो इसके लिए गैस के ऊपर इस तरह से कढ़ाई रखेंगे और इसमें हम ऐड कर देंगे एक चम्मच तेल। तेल जैसे ही गर्म हो जाएगा ना तो इसमें हम ऐड कर देंगे एक छोटा चम्मच राई के दाने और साथ ही में इसमें हम कुछ करी पत्ते ऐड कर देंगे। जब ये अच्छे से फ्राई हो जाएगा ना तब इसमें यह नाश्ता ऐड कर देंगे और इसे हम दो से तीन मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे। साथ ही में इसमें हम एक छोटा चम्मच सांभर मसाला ऐड कर देंगे। इससे ना इस नाश्ते में बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। अब इसे अच्छे से मिक्स करते हुए इसे हम दो से तीन मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे। तो जब भी आपके घर में चावल बच जाती है ना तो इस नाश्ते को एक बार मेरे तरीके से ज़रूर बना के देखिएगा, यकीन मानिए ये आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो यहाँ पर इसे हमने दो तीन मिनट के लिए अच्छे से फ्राई कर ली है। तो चलिए अब इसे हम सर्व कर लेंगे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं अब इसे देखिए कितनी टेम्पटिंग लग रही है। बहुत ही कम तेल में यह नाश्ता बनके तैयार हो जाती हैं और खाने में बहुत ही टेस्टी लगती हैं। इस नाश्ते को हमने मूंगफली के चटनी के साथ सर्व की है। आप चाहे तो इस नाश्ते को नारियल की चटनी या फिर हरी धनिया की चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो इसे एक बार आप ज़रूर बनाइएगा। तो I hope कि आज की रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद है तो वीडियो को लाइक करें, अपना फैमिली फ्रेंड्स पे भी शेयर करें। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.